SSP साहब, आपकी बात हमारे समझ में नहीं आ रही है कि एक युवक और छह महिलाएं, युवक की पत्नी ने धोखा दिया था, बचपन में सौतेली मां ने उसे पीटा था, किसी तरह से शादी हुई तो औरत के तरफ से उसे प्रेम नहीं मिला, औरत उसे छोड़कर चली गई। औरत ने कहा हमारे काबिल तुम नहीं हो। इससे उसे आघात लगा और उसे फिर साइको से पीड़ित हो गया। फिर जो उसने किया उसे SSP साहब बता रहे हैं। SSP साहब हैं अनुराग आर्या और यह 2012-13 बैच के आईपीएस हैं, लेकिन इनकी बात हमारे समझ में नहीं आ रही है। हम आपको ले चलते हैं बरेली, जहां झुमका गिरा था। लाख छुड़ाए सैया ने कलैया नहीं छोड़ी, फिर क्या हुआ, झुमका गिरा रे। वहां झुमका बनाया भी गया है, उसी बरेली में हम ले चलते हैं और बरेली के SSP हैं अनुराग आर्य। उन्होंने एक बड़ा केस का खुलासा किया है और यह केस हमारे समझ में नहीं आ रही है। मैं अनुराग आर्या जी को संबोधित करते हुए कह रहा हूं कि यह हुआ कैसे। लगभग 12-13 महीने में कई महिलाओं की जीवन लीला समाप्त हुई और सब एक ही तरह की, एक ही प्रकृति की घटनाएं, यानी ऐसे करके और फिर काम खत्म कर दिया गया। फिर चुन्नी से या फिर साड़ी से उसे बांध भी दिया गया। कुछ न कुछ वह निशान, उस महिला का निशान ले गया था जिसने ऐसा किया था। इसके लिए मुंबई से स्पेशल साल्वर मंगाए गए थे जो साइकोलॉजी के एक्सपर्ट हैं। ऐसी घटनाओं का, ऐसी घटना का पर्दाफाश हुआ। डेढ़ लाख मोबाइल नंबर ट्रेस किए गए, ऐसा कह रहे हैं वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक। डेढ़ लाख मोबाइल नंबर सर्विलांस पर लगाए गए, बाईस टीमों का गठन किया गया, एक सौ पचास स्थानों पर दबिश दी गई, डेढ़ सौ से अधिक स्थानों पर दबिश देना, अभी पुरानी भाषा वही सब चली आ रही है, दबिश दिया और दस्तयाब नहीं हुआ। ऐसी भाषाएं अभी भी चली आ रही हैं अंग्रेजों के ज़माने से। कानून तो हमारे बदल गए, लेकिन अभी भी जो लिखा जाता है, वकील साहब लोग लिखते हैं, वह सब वही भाषा है। दरख्वास्त कौन सी भाषा है उसे भी आप समझ लीजिए। तो अब कह रहे हैं कि पंद्रह सौ सीसी फुटेज निकाले गए। लोगों के बीच पुलिस ने जाकर के नुक्कड़ सभाएं किया, उनको जागरूक किया। पुलिस ने लोगों से पूछा कि आखिर ऐसा है कौन, अपने यहाँ बताएं कि इस तरह से मानसिक रूप से कोई विक्षिप्त है क्या। मिल ही गया। जो मिला है उसके स्क्रैच बने थे, तीन तीन स्क्रैच बनाए गए। लेकिन एक आदमी कैसे इतनी बड़ी घटना कर सकता है? उसकी उम्र 35 साल है, 5 फीट के लगभग लंबाई है, ऐसे उसका मुंह भी है, शारीरिक संरचना ऐसी है जिससे जिसको अगर एक हाथ ऐसे जम करके रसीद कर दिया जाए तो 3-4 ढमनियाँ खाएगा। कुछ अगर देहाती भाषा का प्रयोग किया जाए तो 3-4 बार ऐसे लुढ़केगा। लेकिन उसने आधा दर्जन महिलाओं के साथ जो किया उसे स्वीकार किया है और स्वयं कह रहे हैं SSP साहब कि हमारे कंधे पर, पत्रकार वार्ता के दौरान कंधे पर हाथ रख करके और मुस्कुराते हुए डेमो किया गया, ऐसे बना करके, साड़ी पहना करके ऐसे महिलाओं का। तो उसने बताया कि हमने कैसे किया और फिर कैसे बांधा। थाना नवाबगंज, नाम है कुलदीप गंगवार और गांव इसका है बाकरगंज समुआ। जैसा कि मैंने बताया, इसकी पत्नी छोड़ करके चली गई और उसके बाद से ही महिलाओं के प्रति इसको नफरत हो गई। ऐसी महिलाओं को सुनसान जगह पर देखता था, उनसे इजहार करता था, उनके साथ फिजिकल रिलेशन स्थापित कर, करना चाहता था। महिला के तरफ से जब नानुकुर होता था और कड़ा प्रतिवाद जताती थी तो वह ऐसा कर देता था। शकल देखिए, इन साहबान की शक्ल देखिए और आप भी बताइए। तो इस तरह से करता था, आधा दर्जन महिलाओं की जीवन लीला समाप्त किया। अब साइको का मतलब होता है मनो*रोगी। किसी भी प्रकार का, अनेक प्रकार के साइको का असर होता है, मनो*रोगी हैं, मानसिक विक्षिप्त हैं और यह साइको किलर है, यह यानी मनो*रोगी हत्यारा जिसे कहेंगे। यह मानसिक विक्षिप्त हैं, पागल जिन्हें कहेंगे, गंभीर मानसिक अस्थिरता और हिंसक तरीका जिनका हो जाता है वह ऐसे ही है, यानी साइको किलर। तो यह साइको किलर करता क्या था? एकांत में, इसके पास कोई मोबाइल नहीं था, जाता था एकांत में किसी महिला को किसी खेत में ऐसे तैसे देखता था, फिर उससे इजहार करता था, बात करता था, महिला गुस्से में होती थी, फिर पटक करके। अब इनकी शक्ल एक बार देख लीजिए और SSP साहब क्या करें भैया, हमारे समझ में तो बात नहीं आ रही है। SSP साहब से हमारी उम्र अधिक है, माना कि मैं आईएएस, आईपीएस, पीसीएस और इस तरह का दरोगा आरक्षी नहीं हूँ, लेकिन अनुभव के आधार पर कह सकता हूँ। एक बार होली के मौसम में हम गए रंग खेलने, तो हमारे यहाँ कुशवाहा परिवार है, एक भाभी थी, उनके यहाँ चले गए। तो हम तो पहलवानी कर रहे थे ना, हाई स्कूल इंटर के विद्यार्थी रहे होंगे, मुझे याद नहीं है जो भी समय रहा हो। और भाभी ने पकड़ लिया हाथ यहाँ से, और <laughs> मैं इतनी कोशिश किया कि छुड़ा लूँ। भाभी गृहस्थ थी, मेहनत करने वाली थी खेतों में, अब नहीं रही। तो कुशवाहा परिवार की भाभी ने हाथ पकड़ लिया और मुझे लगा कि इस महिला में इतनी ताकत कहाँ से आई। ये साहब एक चीज़ बताइए हमको, हमारे समझ में थोड़ा हमारा मार्गदर्शन करिए था करिएगा। हाँ, शाही पुलिस स्टेशन केंद्र बिंदु था उस इलाके का। तो एक महिला के साथ किया, मान लिया सफल हो गया होगा, पटक दिया होगा, पटक करके और कर दिया होगा, जीवन लीला समाप्त हो गई होगी। दूसरी महिला को भी किया, तीसरी महिला के साथ ऐसे ही भी ऐसे ही किया, और एक ही प्रकृति का अपराध, एक ही तरीका। अब साहब उसका वजन 50 किलो, कदाचित 50 किलो वजन हो सकता है, और जैसा कि मैंने बताया कि उसकी उम्र 35 साल है, 5 फीट लंबाई है, कैसे करेगा किसी। अब आप एक चीज देखिए, डिस्कवरी आप देखते हैं, तमाम चैनल देखते हैं, हिरन पर वार किया चीता, हिरन पर वार किया तेंदुआ, हिरन पर वार किया शेर, हिरन पर हमला किया टाइगर, बाघ। हिरन बचाव के लिए दौड़ता है, माना कि उसकी रेस कम है इन लोगों से, लेकिन उसके बाद कभी-कभी अगर अड़िया जाता है तो इन लोगों को पीछे हटना पड़ता है, दौड़ा करके इन लोगों को दौड़ा लेता है। आपने देखा नहीं है, जान बचाने वाला पूरी ताकत लगा देता है। जंगली सुअर को आपने देखा होगा कैसे इनसे लड़ता है, लड़ते लड़ते यहाँ दबा लेते हैं। और भी एक जानवर होता है, उसका नाम नहीं मुझे याद है, और जेबरा होता है, जेबरा भी कभी कभी लात मार के इनकी ऐसी की तैसी कर देता है। तो ऐसे जानवर जान लड़ा देते हैं। ऐसे ही किसी लड़के से, किसी कम उम्र के बच्चे से लगिए ना आप, ऐसे देखिए किस तरह से अगर जान की उस पर बन पड़ेगी, आ जाएगी, तो वह किस तरह से आपसे लड़ता है। अकेले आदमी इस तरह का मानसिक विक्षिप्त और एक ही, अब महिला अगर अगर यह कर रहा है तो महिला हाथ पैर मारेगी और उसके नाखून लगेंगे, आंख फोड़ देगी, क्योंकि दोनों हाथ तो वह कब्जा में कर नहीं पाएगा, दोनों हाथ उसके फंसे हुए हैं, एक हाथ से तो यह काम कर नहीं पाएगा, दोनों हाथ लगाएगा, सीने पर चढ़ेगा, पटकने में भी उसे समय लगेगा। इतना आसान तो है नहीं। माना कि कप्तान साहब यह कह रहे हैं कि 40 से 65 साल की उम्र की महिलाओं के साथ ही ऐसा वह करता था, जो शिकार हुई है वही महिलाएं हैं। तो महिलाओं का हाथ तो खाली रहेगा, आंख फोड़ देंगी।
और कुछ न कुछ ऐसा करेगी जिससे कि वह छोड़ करके भागेगा। लेकिन आधा दर्जन महिलाओं के साथ इस तरह की घटना किया है। अब कभी-कभी हम उनके पर संदेह नहीं जता रहे हैं, लेकिन हमारी यह मनोप्रवृत्ति है और शक करना हमारा अधिकार भी है, लेकिन यह बात मेरे समझ में नहीं आ रही है। आप भी थोड़ा मार्गदर्शन करिएगा। तेरह महीने में ग्यारह घटनाओं को अंजाम दिया, आधा दर्जन घटनाओं की पोल खोल दिया है अनुराग आर्य साहब ने। और यह आजमगढ़ में रहे हैं, इसके पहले एसएसपी मऊ में रहे हैं, अमेठी में रहे हैं, बलरामपुर, प्रतापगढ़ कप्तानी कर चुके हैं इनके क्षमता पर। और इन्होंने जो अन्वेषण किया है, जो घटना का पर्दाफाश किया है, इस पर हमें कुछ नहीं कहना है। लेकिन कप्तान साहब, यह बात मेरे समझ में नहीं आ रही है कि ऐसा पागल व्यक्ति और पटक पटक करके छह छह महिलाओं की जीवन लीला समाप्त कर दे। थोड़ा मार्गदर्शन करिएगा और बताइएगा, आप लोग भी बताएंगे। तो दोस्तों, यह है कुलदीप गंगवार। ऐसे साइको किलर आपके अगल-बगल भी होंगे, ऐसे मानसिक विक्षिप्त लोग आपके अगल-बगल होंगे। सावधान, ऐसे लोगों से बचाव करने की आवश्यकता है। ऐसे तमाम घटनाएं प्रकाश में आ रही हैं, छोटी-छोटी बच्चियां शिकार हो रही हैं, ऐसे जो मानसिक अपराधी हैं, मनोरोग से ग्रसित लोग हैं, ऐसी घटनाओं से आपको बचने की आवश्यकता है। हर जगह पुलिस नहीं जा सकती। या जैसे लिखा रहता है बसों में यात्री अपने सामान की सुरक्षा स्वयं करें, आ, इसके लिए परिवहन जिम्मेदार नहीं होगा। दोस्तों, मैं हूं ब्रजभूषण दुबे, विनम्रता के साथ हमारा प्रणाम आप सभी तक निवेदित है। और यह वीडियो आईपीएस अधिकारी एसएसपी अनुराग आर्य को संदर्भित करता हूं और प्रदेश के डीजीपी को भी कि ऐसी घटनाओं में ऐसा व्यक्ति जिसका वजन देखने में ही लग रहा है, आप एक बार फिर से देखिए कि उसका और वह क्या कर सकता है। आ, बात कर रहा है इधर तो देख रहा है इधर, और मानसिक अपराधी के साथ साथ मानसिक विक्षिप्त भी है, कैसे करेगा वह। सादर नमस्कार।